इसके लेक्षन भी पिछले मरीज की तरह ही है तेज बुखार शेरिर में पानी की कमी और बहुत ज्यादा कमजोरी इलेक्षन ठीक नहीं है आखो लो सौ से भी ज्यादा मरीज पिछले हफ़ते से इस बिमारी से पीड़ित है बच्चे बुढ़े जवान इस बिमारी ने किसी को नहीं बख्षा यहाँ दुख रहे डॉक्टर साब हालत तो ये है कि बाहर इंतजार कर रहे हैं मरीज भी इनी लक्षणों की शिकायत लेकर आये हैं मामला बहुत कंभीर है कितने मरीज है बाहर कतार बहुत लंबी है कितने लंबी है कितने लंबी है कितने लंबी है एपाफ़। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये वही बिमारी है जो कुछ साल पहले बंगाल प्रांथ में मैंने देखी थी ये बिमारी बहुत तीजी से महामारी में बदल जाती है और कोई नहीं जानता कि ये कैसे फैलती है इसके फरोगताम के लिए क्या किया जाए जो दवाई लिपके दी है वो जल्दी लेकर हो जी डॉक्तर जोषी मैंने आपको उन मरीजों के बारे में पता करने को कहा था जो वापस हमारे पास इलाज करवाने नहीं आए उनका क्या हुआ सर जो लोग दुबारा इलाज के लिए नहीं आपाए वो लोग मर चुके हैं सर प्रिमारी तो पहले से ही महामारी का रूप ने चुकी है हमें तुरण ब्रिटिक सरकार को सुचित करना होगा और इस बिमारी को फैलने से रोखने का उपाए ढोना होगा और ना हजारों लाखों लूख इस बिमारी का शिकार हो जाएगे फट कर बात को सुद़ का शेधाओ काू जों जो में बात को सुद़ के दों कर चाम उदाओ का बात का अड़ का जो बात की दोन कर मों अगज कि दो एंद बात का एंद अरे पहले मैं आया था मैं बहुत पहले से खड़ा हूँ बहुत पहले से केशे खड़ा हूँ बहुत पहले से केशे खड़ा हूँ बहुत पहले मैं जाओंगा अरे पहले केशे केशे खड़ा हूँ बहुत पहले मैं जाओंगा अरे कशे खड़ा हूँ बहुत पहले मैं जाओ में जाओंगा मुझे जाना पड़ेगा मैं जाओंगा साही किसी सोच किसी तनाव में है इन्हें परिशान मत कर एक काम करते हैं मैं इन्हें कतार में खड़ा करता हूं और साही जो गाऊवलों के लिए फल आये हैं तुम उन्हें बाट दो हाँ ठीक है नहीं बोला ना पहले मैं जाओंगा अरे पहले मैं आया काका शान्त हो जाईए लड़िये मत सबको साई से मिलने का मौका मिलेगा आये कतार में आये तुमने देखा न मैं यहां बहुत पहले से खड़ा हूँ अच्छा तो ठीक है आप पिछे चलिए अच्छा यह आपके जानने वाले इसलिए पहले यह जाएंगे अरे ऐसे कैसे बोल रहे हो काका काका आप लो शान्त हो जाए लड़िये मत आप लो यही खड़े रहे और अपनी बारी का इंतिजार कीजिए और हां साय आप लोगे लिए फल आये यह लीजिए यह लीजिए यह लीजिए रुकिये यह क्या मुझे एक छोटा सा मुरूत और उसको उतना बड़ा अनार खाका मैंने किसी का चहरा देख कर नहीं दिया जो हाथ में आया वही दे दिया यह पक्षपात है मेरे साथ भेदभा हो रहा है तुम एसा नहीं कर सकती जिप्री साइए कहते हैं कि यहां सब एक बराबर है तो यह भी बराबर होना चाहिए ना काका आप जिप्री को ऐसा क्यों कह रहे हैं उस ने कहा ना उसने जान मुझके नहीं किया काम कीजिए ये लीजिए अब ठीक है? आप सब क्यों आते हैं यहाँ? आप से मिलने साई लेकिन क्यों? अपने इलाज के लिए साई किसके इलाज के लिए, कौन से इलाज के लिए? साईश शान्त हो जाई आप लोग आपके पास अपने बिमारियों का इलाज करवने आते हैं अपने जीवन की समस्याओं का समादान ढूनने उनसे चुटकारा पाने के लिए आते हैं और इतना ही नहीं साही हम ऐसे कई लोग तो बस आप से मिलने के लिए आते हैं आप से मिलने से खुशी मिलती है दौबार का माई में आने से खुशी मिलती है मन को शांती मिलती है साही आप साक्षात मुख्ति दाता है से और फिर भी आप ऐसा कह रहें कि ये लोग यहां किवा आते हैं तो फिर यह लोग बहस क्यूं कर रहें कि मैं पहले आया था या अगर मुझे ये vehle मिला है तो किसी दूसरे को दूसरा प्थल क्यूं मिला अरे क्या फर्क पड़ता है अगर आपके ही किसी साथी को कोई दूसरा फल मिल गया तो या आपका ही कोई साथी आपसे चार कदम आगे निकल गया तो क्या फर्क पड़ता है इस बात से हमें शमा कर दीजे साई हाँ साई हमें माफ कर दीजे जिप्री, मैं अपने बेवार के लिए तुमसे मापनी चाहता हूँ खोई बात ने काका कितना विचित्र होता है नाहेंकार जब ये सर उठाता है तो इनसान भूल जाता है कि उसे कौन सी तकलीव थी, कौन सी बीमारी थी अगर याद रहता है तो बस सिर्फ ये कि किसे क्या मिला कौन कितना आगे निकल गया जब कि सच ये है कि इडश्या आसकते प्रोध, लोब, मोह, वासना जैसे मानसिक विचारों से करसित होना ही असली रोग है और असल में इंसान के मन के ये शत्रु कहीं बाहर से नहीं बल्कि उसके ही अपने अहिंकार से उपचे है अपने इन मानसिक विचारों को, इन रोगों को पहचानो इनसे सचेत रहो, इन्हें दूर करने का प्रयास करो तभी तुम किसी भी संकट का सामना करने के लिए किसी भी मुसीबत से लड़ने के लिए खुद को तैयार पाओगे साई ने अच्छानक से इनसान के दोशों का उदाहरन क्यों दिया और अच्छानक किसी संग्रट का सिकर क्यों किया सर, हमने नाशिक तक के सारे नगरों में मुएना किया कहां कहां कितने खाली जमीन है सब लिखा इस रिपोर्ट में और अच्छानक इतने खाली जमीन क्यों चाहिए सर वेडियर डिंडिश दिस दिस प्रेंड इस अरिया इस टाटें इन बंबे अना अज़ दॉक्तर सेड़् इस प्रेंड इस वेल क्यूद आपके लिए ने अच्छान के एक बिमार इस तो प्रेंड इस वेल बिमारी इस इलाके में बहुत तेजी से फैल रही है बंबई के पास इसकी शुरुवात होई थी पता चला है कि बिमारी बंबई के बाहर भी पैल रही है और कोई नहीं जानता कि ये बिमारी कैसे फैलती है और इसका इलाज क्या है इसलिए जिसमें भी इस बिमारी के लक्षन मिलते हैं उन्हें एकांथ में बीड़ बार से दूर रखने के लिए हमें धेर सारी जमीन चाहिए ताकि स्वस्त लोगों को बचाया जा सके ये बिमारी ऐसी है जो पूरे गाव ये शहर को मार सकती है पर जीन लोगों को एकांथ में रखा जाएगा उनका क्या जब इलाजी नहीं है तो वो ठीक ऐसे होंगे डेवल डाइ इनीडे जिने ये बिमारी हो गई है उनका मरना तो पक्का है इसलिए जितने स्वस्त लोगों को हम बचा सके वो बैतर है तुम लोगों को आसपास के गाव में भी जाना होगा और ऐसे इलागे की पैचान करनी होगी और इसके बारे में गाव के मुख्या को, प्रदान को, पाठिल को और तेसिलदार को इस बिमारी के बारे में बताओगे और उनसे कहोगे जिसमें भी बिमारी के लक्षन दिखाई दे उन्हें एकांद में भीरबार से दूद रखने के लिए एक इलाका टै कर ले एक चावनी बना ले और हाँ, किसी भी वक्त तुम्हें ऐसा मरीज मिले, उसे उसी वक्त इस चावनी में बेज़ देना और इस महामारी को रोकने के लिए तुम्हें जो भी ज़रूरी लगे, वो करो इस अन्डिस्टूड? सर जाओ और अपने एक इलाके के सारे गाओं में जाकर जल्दी से जल्दी पता करो जी साब सर मेरा पता आलो कि करिये प्रकाशित करिये मुझे रहा दिखाईए मालिक मेरा घर जाओ o क्यों भलाके करिये &प का पता करिये याओ की अफियू करता है ब्रणाम सै आप परिशान लग रहे हैं? नहीं जीवताई, मैं ठीक हूँ नहीं सही, कुछ तो है मैंने कल भी देखा आप बहुत ठके हुए लग रहे थे इसलिए आज मैं आपके लिए ये श्रीखंड बना कर लाई हूँ साई, आप जानते हैं? आई ना, हाथ सुष्यों देश से पहले जाग गई और आप लिए श्रीखंड बना के लाई है मास मैं जानता हूँ, जियोदाई कि आप हमेशा मेरे लिए कुछ न कुछ करने को आतर क्यों रहती हैं क्योंकि आप अभी तक अपने अपराध बोद की इकलानी से मुद्द नहीं हो पाई हैं है ना? हाँ साई मेरा मन हर वक्त कचोटता रहता है मैं बहुत गलत सोचती थी आपके बारे में बहुत गलत या की है मैंने, बहुत तिरसकार किया आपका लेकिन इसके बावजूद भी आप मेरे लिए समाज के नियोमों से लड़ गए तादा से लड़ गया आप एक विद्वा को आपने नहीं जिन्दीगी दे दी साई आपकी कृपा से मेरा घर आंगन खुशों से भर गया है लेकिन साई फिर भी हर रोज मुझे यही लगता रहता है कि मैं खुश होने के लायक नहीं हूँ आपकी बहुत क्रिपा है मुझे पर अब और कुछ तो मुझे आता है नहीं बस आपकी थोड़ी बहुत सेवा करने की कोशिश करती रहती हो सेवा में बहुत शक्ति होती है जिऊताई इसे मुझे पर फ्यर्थ मत करो प्यर्थ कैसे साई? क्यूंकि सेवा फलदाई तभी होती है जब उससे किसी जरूरत मंद का भला हो अब भला मेरी सेवा के किसे जरूरत हो सकती है काव के औरते मुसीबत में होती है तो बाईज आका के पास जाती है अब साइब, ना ही मैं उतनी बुद्धिमान हूँ और ना ही मेरी उतनी योग्यता है। योग्यता और बुद्धी तो सब में होती है चिऊदाई। और योग्यता समय पढ़ने पर खुद बहार आ जाती है। भो सकता है आपको भी अपने जीवन में ये मौका मिले। साइं, खृपपा करके थोड़ी सी उदी दे दीजिए साइं तुम, तुम्हारी आवास कहीं सुनी है मैंने नहीं ताई, मैं तो दोसरे गाउं से शृटी आई हूँ यह नर्मदा, तुम नर्मदा थेरी ची उताई, अगर अन्ता पंताजी को पता चल गया कि मैं साइके यहां आई हूँ, तो हो मुझे लोकरी से बहार निकलवा देंगे कि रुकमनी वहीनी का कौन ख्याल रखेगा उन्ही के लिए मैं उधी लेने आई हूँ वहीनी? क्या हूँ वहीनी को? मामी जी बिमार है दो दिन से उनके सिर्वे बहुत तेज जर्द है विस्तर पर लेट कर आराम कर रही है लेकिन तब भी उनका सिर्दर्द नहीं जा रहा है ना कुछ खाती है, ना कुछ पेती है और ना ही किसी के को सुनती है केशव और दादा की भी नहीं वो दोनु है कहा गाओ में इसलिए ना वहीनी ने खाना बनाया और ना कुछ खाया वहीनी मुझे नहीं लगता कि आपकी रुकमिनी वहीनी को मेरी उदी की जरूरत है उन्हें जरूरत है तो परिवार के किसी सदस्य द्वारा प्यार से बनाये खाने की और उस खाने को प्यार से खिलाने वाले की जाहिए चूताइ ये श्रिखंड अपनी रुकमिनी वहीनी को घिलाई है जाहिए िरे ज़िस सर्कार के सिपषए शिरडी में क्या कर रहे हैं कुलकर्णी सर्कार कब लोटेंगे क्यों? सर्कारी फरमान है मुझे दीजे मुझे कुलकरनी सरकार से ही बात करनी है, किसी और से नहीं सरकार बहुत वैस्त आदमी है, मुझे क्या पता कब लोटेंगे लेकित आपकी जानकारी के लिए एक बात बता देता हूँ उनकी यहां रहने पर यहां का सारा भर मुझ पर होता है तो बताइए क्या कहना है मुझसे हम हर गाओं में जाकर जंदिगी वाली जगा और कुछ खास लक्षण वाले लोगों को ढून रहे हैं जिने बुखार, उल्टी, सिर्दर्द और पेट दर्ब की शिकायत हैं किसलिए? एक खास बिमारी है जो बड़ी तेजी से फैलती है और यहाँ शिर्डी में अगर यह लक्षण किसी में है तो हमें उसे तुरंत जल्दी से जल्दी शिर्डी से बाहर निकानना होगा इसलिए हमें शिर्डी के हर घर जाकर के जांच करनी होगी शेडी के हरे घर के चार्ण्ज करने के लिए आपको कुलकरनी सरकार से अनुमती लेनी होगी अगर ऐसा है तो हमारा समय बरबात क्यों किया सब इस नोकर से बात करने कोई फाइदा नहीं चलिये हम कसी और गाउं चलते हैं बाद में शेडी आएंगे तो कुलकनी सरकार बापास आजाएंगे तब सुनिये आप लोग ऐसी गंदी जगा धून रहे न जहाँ पर खतरनाक बीमारिया पलती हो है ऐसा एक इलाका है उसकी जाज के लिए आपको किसी की अनुमती लेनी नहीं होगी कौन सी जगा है वो है एक खंड़र तेरी महिमा मेरे साई कान जान पाया ओम साई ओम साई ओम साई ओम जी हो ताई आ गई आप चलिए चल्दी चलिए मुझे दो मैं लेकर जाती हूँ ये ले जी शलो नर्मेदा मैंने कहा ना मुझे भूग नहीं है कोविन्दा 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 क्या हो क्या है नहीं तुम्हें पीलो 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 आज आप लोगों को देखकर जिब बहुत खुशी हो रही है जिवता ही मैं मैं हमेशा चाहती थी कि मैं आपको ऐसे अंगल सुधर और कुम-कुम में देखू आप बेख लिया ना आप तुम बैठो और कुछ खा लो तुम बिलकुल कुछ भी खा नहीं रही हो क्यों खाओगे नहीं तो फीत कैसे होगी खाओ आईए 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 दावा करता है कि वो हर बीमारी को ठीक करने में सक्षम है हर समय बीमार लोग यहां पर आते रहते हैं और वो फकिर कुछ रोकी को भी अलग नहीं बिटाता है उनसे परेज नहीं करता है उनको सबके साथ बिटाता है मुझे तो पक्का विश्वास है अगर वो बीमारी श्रीडी में आती है तो यह जगाये उस बीमारी की प्रजनल स्थल साबित होगी कौन सा स्थल? प्रजनल स्थल जहा से बीमारी फैलती है इसलिए उसके पास जाईए उसे समझाईए अगर ना माने तो उटा के शिड़ी से बार फेगिए उसे या से भगाने के लिए सरकार की अनुमत की जरूरत नहीं है जियुताई अब मैं ठीक हो गई हूँ यहां आने के लिए शुक्रिया जियुताई अब आपको जाना चाहिए पता नहीं आपके दादा कब आजाएंगे ठीक है वईनी मैं चलती हूँ लेकिन तुम भी अपना खयाल रखो वईनी चलो जियुताई प्रखो चाहिए जियुताई प्रखो जियुताई लगी जाएंगे मुझे बहुत प्यास लगी है पानी चाहिए चलो मेद दिती ओओ एफकीर ये फकीर चलोट चलोट सुना नहीं क्या है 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 बिटिश सरकार के सिपाई आदेश दे और कोई ना माने समझ रहे ना आप कितना ठीट आदिमी है ये आप डरिये मत धक्का दीजिए उठाओ उसे तुम अपने एरादों में कभी काम्याब नहीं हो सकते मैं जानता हूँ तुम शिरडी वासियों को शिरडी से बाहर निकाल देने के लिए आए हो और याद रखना मालिक उस पर भरोसा रखने वालों की रक्षन जरूर करता है जरूर इसे कैसे पता चला कि हम यहां क्यों आए चले जाओ चले जाओ यहां से शिरडी वासियों को छूने की कोशिश भी मत करना तुम अपने मकसद में कभी काम्याब नहीं होगे अरे मूर्ख यह किस अघोरी के पास ले आया मुझे चलो यहां से इससे तो हम बाद में निप्टेंगे आओ करना अरे मुझा हम खिए ड सकते हैं कि कर अधमने में टाद मैं प्रूने करना कि यह बज inan już सकते हम के म teles Groß Spirit कि यह जाओ नहीं होड़ नहीं है प्रमें थिल्या नहीं बखता टूने कि उन्दिए बंटेंगि are prov Krang मेरे मालिक मुझे शक्ति दो हम सब को शक्ति दो यहां जो कुछ भी होने वाला है उससे उबरने के लिए मुझे आपकी मदद की सरूरत है दो कि अगरे कि अगरे कि अगरे अगरे जी सरकार के सिपाईयों को परिशान करने का अंजाम जानता है जी जी जानता हूँ अपने किसी उद्धेश के लिए नहीं ले गया था कहा था ना उसके बारे में कि वो किसी की नहीं सुनता अपने खुद देख लिया ना बिटीस सरकार के सिपाईयों के साथ केसे पेश आया किजिए अपना उस फकिर को तो आप कुलकरनी सरकारी ठीक कर देंगे विश्वास किजिए मेरा मेरे वाड़े में पैर रखने की हिम्मत कैसी हुई तुम्हारी ख्यमा मांगने आई है या ख्यमा मांगने के बाहाने खुछ चुराने मामा जी आई को छूर मत कई है हमें पता चला ही कि मामी जी भिमार है तो हम उनको मिलने आये प्लk सापका बच्चा सपोना दसेगा नहीं लेकिन फुटकारेगा जरूर लेकिन अच्छे अच्छों के फन कुचल चुका हूं मैं दिखाता हूं मैं तुश्या भी ओ, गुस्सा मत कीजिए पिचारा बच्चा है अकल नहीं है ये लग तो बस मेरी लिए चिंतित होकर मेरी लिए खाना लेकर आये थे क्या कहा तुमने खाना लेकर इसकार्थ ये है कि तुमने इसके घर का अन ग्रहन किया रुक मिनी जिस्त्री ने अपने घर की मान मर्यादा समाज के रीति रिवाजों को अपने भाई के मान सनमान को रौन के विद्वार विवाग किया ऐसी अधर मिनी कुल कलंकिनी के परचाई से भी आदमी बचता है और तुमने इसके घर का अन ग्रहन किया रुक मिनी ये त्रिष्टता करने से पहले तुमने एक बार भी मेरे बारे में नहीं सोच आओ जिस मू से तुमने इसके हाथ का मनुस खाना खाया है ना उसी मू से तुम वमन करोगी तुम मेरा कुस सभाईनी पर क्यूँ निकाल रहे हो वो पहले ही असवस्त है तुम उसको उल्टी करने पर विवश क्यों कर रहे हो तुम्हारी तुष्मनी मुझ से है न दादा तु मुझे दंडित करना चाहते हो न तो ठीक है करो मुझे दंडित इंतजार किस बात का कर रहे हो दादा दो मुझे सजा दो इसके अलावा और आता भी क्या है तुम्हें दादा लोगों को डरा न दंकाना उन्हें सजा देना यही करते आये हो ना आज तक तु पर ये सब करके क्या हासिल किया तुमने चाप ये मत भूल कि तुम मुझसे बात कर रही है साई ने सिखाया है अगर तुम गलत नहीं हो तो किसी से भी डरने की जरूरत नहीं है बस अब तब से धीरे धीरे हिम्मत आ गई है दादा दादा मत कहना मुझे दादा मत कहना तेरा मेरा कोई समन नहीं है इसलिए तु भूल गई है कि इस वाड़े में मेरे समक्ष उस पाखंडी के पाखंड का गुर्णगान करना अपराद है निकल जा यहां से इसी समय मैं तो धक के मार के निकालूंगा यहां से तुम्हें जाओ यह क्या रही हो जाओ यहां से चलो यहां संदेश यहां आप यहां से चलो यहां से जाओ यहांए वो वो चुपोज़े बिटा आ आ आ आ आ आ आ साई प्रणाम साई अच्छा वह आ आ आ आ आ आ गे देखे ने मेरे बेटा कब से रोई जा रहा है कब से रो रहा है आधा पैर हो गया है साई हर कोशिश करके हार गई दूथ पिलाया माथे पानी के पटी भी रखी लेकिन ये चुपोने का नाम ही नहीं ले रहा है बीमार तो नहीं है मुझे दिच जिए जिसाई यह अपने कैसे किया साई आपके छूते ही यह चुप हो गया मैंने कुछ नहीं किया यह देखी यह कंकड़ आपके बच्चे की कांख से चिपके हुए थे जिसकी वज़े से इसे दर्द हो रहा था मुझे माफ कनसाई मुझे पता ही नहीं चला कि कब यह चिपक गए और मेरी नजर में भी नहीं आए जब मैं इसे नहलाती या कपड़े बदलती तो मुझे पता चलता लेकिन हुआ है कि कल रात को बारिश हुई तो अचानक ठंडक बड़ गई तो मुझे लगा कि मैं इसे नहीं नहलाऊ और कपड़े भी नहीं बदले माफ करना साई वो बिल्ली देख रही है आप काली बिल्ली ये कब आई ये तो अब शकूँगा है बिल्कुल ठीक का आप में बिल्ली एक छोटा सा जानवर खुद की साफ सफाई के लिए कितना जागरुक है कितना साफ सुत्रा रखता है सुयम को हमें उससे शिक्षा लेनी चाहिए सीख लेनी चाहिए खुद को और अपने आस पास के परिवेश को साफ सुत्रा रखना चाहिए क्योंकि बिमानियों से बचने का यही मूल मंत्र है अभी कुछ देर पहले आपने कहा कि कल रात बारिश हो गई तो ठंड बढ़ गई इसलिए आपने पने बेटे को नहलाया नहीं उसके कपड़े इसलिए नहीं बदले क्योंकि आपको लगा कि कपड़े गंदे हुए ही नहीं है और कपड़े ना बदलने की वज़े से ही एक अंकड इसकी कांग में चिपे रह गए शुक्र है कि सही समय पर कंकड निकल गए वरना इन कंकड़ों के कारण आपके बेटे के शरीर पर घाव भी हो सकते थे मैं समझ गया साई मैं अभी पानी गरम करके इससे नहला दूँगी और कोशिश करनगे कि इसे दूल मिट्टी से दूजब को मिट्टी में खेलेगा नहीं तो मिट्टी से जुडएगा कैसे पर हाँ आपको यह याद रखना होगा कि जहाँ यह खेले वो मिट्टी साफ सुद्री हो वहां गंद की ना हो क्योंकि जहाँ स्वच्छता नहीं होती वहां रोग होते हैं धने बास साई आँखे खुलने के लिए मैं आपसे वादा करती हूँ मैं अपनी आसपास के जगा को साफ रखने के हर संबर कोशिश करूँगी राम जी भला करें हाटो दे सामने से इस ख्षेत्र में अंग्रेजों के लिए मैं रिड की हड़ी की तरह हूँ इन्हें अवश्यक्ता है मेरी नहीं तो इतने मुख्या है इस जिले में सब को कहां बुलावा मिलता है व्यप्तिकत रूप से भेंग करने का संभवता ये मेरे अच्छे दिनों के पुनगमन का अरम है हरियों रुको नीचे रखो पलके आख क्यान थो तुम मेंसे किसी ने भी उस काली बिल्ली को नहीं देखा किस बात के पैसे देताओ मैं तुम लोगों को काली बिल्ली रास्ता काड़ गई और तुम मेंसे उसे कोई रोक नहीं पाया हो गया ना अपशगून माफी सरकार हमने देखा नहीं अब दिख गई ना मारो उसे जी सरकार मारो मारो साई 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 आप लोग इस बिल्ली को मार क्यों रहे हैं हरियोम हरियोम तो ये तेरी साथ ही है और होने भी चाहिए काली बिल्ली मनुहसियत फैलाती है और तू शिर्डी की सारी मनुहसियत की जड़ है इस संसार में कुछ भी मनुहस नहीं होता है एए तुछ से बहस करने में मुझे कोई रुची नहीं है वो बिल्ली मुझे दे और चल निकल यांसे तेरा तो उदेश ही है मेरे काम में ढांग अड़ा ना तेरे पास कुछ काम नहीं है लेकिन शिर्डी का मुख्या होने के नाते मेरे पास बहुत काम है खुद को शिर्डी का राजा कहते हैं और एक छोटी सी बिल्ली से डरते हैं सबके समक्ष मेरा उपहास करके क्या प्राप्त करना चाहता है तू मेरे बराबरी जन्माश्ठमी के दिन लोगों को वाड़े पर ना आने देकर वर्षों से चली आ रही प्रथा को तोड़ कर कई तू ये तो समझने नहीं लगा है कि तू मेरा स्थान ले चुका है कि इस संसार में कोई किसी की जगा नहीं ले सकता है कुलकरनी सरकार और बची बाद जन्माश्ठमी की प्रथा में भाग लेने की तो प्रथा उन लोगों से बनती है जो उसमें भाग लेते जब तक लोग चाहते हैं प्रथा चलती रहती है और जिस दिन लोगों के विचार बदलते हैं प्रथा बदल भी सकती है क्योंकि परिवर्तन प्रकृति का नियम है और जो इस नियम को सुईकार नहीं करता वो अपने पतन को निमंत्रन देता है तो भुद में परिवर्तन ला बहरागी मेरे मार्थ में आना बंद कर नहीं तो तेरा पतन निश्चित है वो पिल्ली मेरे नौकरों को सौब दे चल कुलकरणी सरकार आने वाला समय शिर्डी के लिए बहुत चुनोती पूर्ण है शिर्डी को आपकी मदद की जरूरत होगी और आप शिर्डी की मदद तब ही कर पाएंगे जब आप अपने स्वार्थ, क्रोध, लोब और मौ से उपर उठकर सोचेंगे इस बैरागी से बिल्ली को चीन लो और भावा मेरे सामने से उसे जी सरकार सरकार, बिल्ली को चीन कर मार तो सकते हैं लेकिन अभी शुबकारे पे जा रहे हैं ऐसे में खुल खराबा कई अपशगूल ना हो जाए हरियोम हरियोम तु ठीक कह रहा है पंता काली बिली रास्ता काड़ गई उपर से इस मनुहस का मुद देख लिया दो दो अपशगून हो गए अब तो बंता काम भी बिगड जाएगा अंग्रेज अधिकारी से तो मैं कैल ही मिल लूँगा अब तो वापिस जाना पड़ेगा वाड़े पर अटो साप का कहने का ये मतलब है कि हम सब को सतक रहना होगा माना कि ये रोग फैलने की शुरुवात बॉम्बे से हुई है पर ये कौन जाने कभ ये शिर्डी पहुच जाए साप कह रहे हैं कि ये बहुत ही गंबीर मामला है शिर्डी को सुरक्षित रखना आपका कर्तब ये है हाँ बॉम्बे की बाहरी इलाकों में माहमारी पहले ही बहुत लोगों की जान ले चुकी है काश ये बिमारी उस फाकिर को भी लग जाए देखिए शिर्डी बंबई से बहुत दूर है मुशे नहीं लगता कि ये बिमारी शिर्डी तक पहुच पाएगी साप का निदेश है कि आप माहमारी को हलके में ना ले और इस तरह का कोई बिमार इंसान आपको दिखे या कोई ऐसा बिमार आदमी आपके यहां इलाज के लिए आए जिसे तेज बुखार हो, उल्टी हो चरीड में पानी की कमी और कमजोरी की शिकायत हो उसे हर हाल में महामारी शिवीर भेजी महामारी शिवीर? एक अस्ताई जगा जो गाव और शहर के अबादी से दूर होती है ऐसे स्तान पर संक्रमित रोगियों को रखा जाता है ताकि उनके माध्यम से स्वस्त लोगों में बिमारी का प्रसार ना हो और हाँ, आपको तातका स्रीडी के बार ऐसी जगा की वेवस्ता करनी है इसकार्थ ये है कि अंग्रेजी डॉक्टर ऐसे बिमारी से संक्रमित रोगियों का वहाँ आकर इलाज करेंगे? जी नहीं, जहां तक मुझे पता है कि इस बिमारी से कोई नहीं बच सकता इन शीवरों की सापना का उद्देश रोगियों को स्वस्त लोगों से दूर रखना है और ये बात भी सच है कि जो इनसान इन शीवरों में चला जाता है वो लौड के दुबारा नहीं आता हरियोम, ये तो अच्छा है यदि जाने वाले वापस नहीं आते अर्थात मर जाते हैं तो उनके खेंतों को अपने नाम पर करवाने का मैं कोई न कोई रास्ता निकालूंगा लेकिन शीवरों की स्थापना के दिये इतनी सारी खाली भूमी कहां से लाओं कुलकर्णी, if you help us eradicate this disease, our majesty will give you monetary rewards and also a prestigious medal as well साथ कहना है, समझाने की कोई अवशकता नहीं है, शास्तरी जी बात मेरे हिदनाप की हो, तो वो किसी भी भाषा में हो, मेरे समझ में आई जाती है इनसे कहिए, ये जैसा चाहते हैं, वैसा ही सब होगा, हर्यो चलता हूँ ये क्या कह रहे, मरीजों पर नजर रखो, लेकिन आजकल सरकार के पास दवा लेने कोई आता ही कहा है सब लोग उस फकीर के पास जाते हैं, हमें भी वहाँ जाकर लजर रखनी चाहिए क्या कहा तुमने कुछ नहीं सरकार मैंने सब सुन लिया है लेकिन पंता ये बीमारी मेरे अच्छे दिनों के वापसी का कारण बन सकती है उस फकीर ने आज तक सब कुछ छीन लिया मुझसे, लेकिन अब नहीं नहीं समझें? समझाता हूँ अंगरे सरकार के पास भी इस बीमारी का इलाज नहीं है तो वो पाखंडी कहां से ठीक कर पाएगा लोगों हो उसके अनुयायों का भी उस पर से विश्वास रुट जाएगा और जो बचेगा उसे हम मिट्टी में मिला देंगे उसके बाद तुम गावानों को जाकर बताओगे कि कुछकरनी सरकार के पास इस महामारी का इलाज है औशदी है लोग जान बचानी के लिए मेरे पास आएंगे उनकी आर्थिक स्तिती देखकर मैं सुनिश्चित करूंगा उसे शिवर भेजना है या नहीं अगर वो निर्धन हुआ तो तुरंत उसे भेज दूँगा शिवर में यदि धन्वान हुआ तो धीरे धीरे जौं की तरह उसकी संपत्ति चोस लूँगा और फिर भेजूँगा उसे शिवर में मैं सुनिश्चित करूंगा कि शिवर लोगों से ठसा ठस मर जाएं अंग्रे सरकार को लगेगा कि कुलकर्णी सरकार ने उनके आदेश को गंबिरता से लिया है फिर वो मुझे पदग देंगे नगत पुरसकार देंगे इस कार्थिये हैं चारों उंगली घी में और सिर्क गढ़ाई में हरियो मैं जानता हूँ छुपकर तुम मुझे देख रही हूँ अब बार आवी जाओ गवराओ मत मुझे पता है तुम यहां किसी खास वज़े से आई बताओ जानता हूँ इस संकत का आभास पहले ही था मुझे पर फिर भी शुक्र गुजार हूँ तुमारा कि तुम इतनी दूर से इस संकत इस मुसीबत से आगाह करने के लिए आई हो मुझे सुनो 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 हम सब की जान जोकी में है कोई बचेगा नहीं पंता अरे ऐसा क्या हो गया कुछ तो बताओ गंगाराम जी बंबई में रोज सेकड़ों लोग मर रहे हैं महा मारिस है ये बिमारी इतनी खतरनाक है कि कुछी दिनों में गाव के गाव निष्ट कर सकती है माना खतरनाक है पंता जी पर बंबई तो यहाँ से बहुत दूर है फिर वहां की बीमारी अपनी शिरिडी में कैसे आ सकती है लोग सफर करते रहते हैं की नहीं ये बहुत संक्रामक और छुआ छुट वाली बिमारी है और ये अंग्रेज आधिकारी ने खुद बताया है कुलकरनी सरकार को और हमें किस बात कडर? जब हम है साई के दर वो बेरागी? और ये मुर्खो इस बिमारी का इलाज तो अंग्रेज जी आधिकारी के पास भी नहीं है वो फकीर इस बार कुछ नहीं कर पाएगा और तुम सब लोग उसके अंदर विश्वास में अपनी जान से हाग दो बैटोगे इन गाव वाले पे तो मेरी बात का कोई असर ही नहीं हो रहा है? गंगा राम जी! इन लोगों को छोड़िये! आपको तो मेरी बात पे यकिन है ना? ये फटी चर लोग मेरी बात माने या ना माने उससे मुझे क्या? मुझे तो आप जैसे लोगों की चिन्ता है जो इस गाव के करता धरता है ये तो है? लेकिन इससे बचने का कोई तरीका है की नहीं? है! एक है! क्या? आपको जो भी बीमार लगे उस आदमी की सूचना कुलकरनी सरकार को देनी है जैसे किसी को तेज बुखार कमजोरी शरीर में पानी की कमी बार बार प्यास लगना बार बार उल्टी होना अगर ऐसे लक्षन दिखाई दे तो उस रोगी को तुरंग कुलकरनी वाडे में भेज दीजे चाहे वो आपके परिवार का सदर से हो या पडोसी क्योंकि अगर आप ऐसे लक्षने से पीडित व्यक्ति के पास रहे तो उस बीमारी से आप संक्रमित हो जाएंगे अगर आप बीमारी से पीडित व्यक्ति की सुचना नहीं देते हैं तो उसकी मृत्तियों आप सुनिश्चित कर रहें, साथ ही में अपनी भी. ये बीमारी एक सप्ता के अंदर इंसान की जान ले लेती है. अरे बाप रे, नहीं, नहीं, हम सब सुनिश्चित करेंगे कि ऐसे बीमार व्यक्ति की सूचना सरकार को तुरंत मिले. चलो, इतना तो कर दिया मैंने, कि अब कोई भीमार व्यक्ति सरकार की नजर से पच नहीं पाएगा, और इस बार तो सरकार से ये नाम लेकर रहूँगा. आई, आई, पेर मढदर करें, आई. कोविंदा, यहाँ, अँदे, बेट, आई, आई, बोट प्यास लगिये, पानी जेए, पानी? पानी? आप्पेर, आई. कोविंदा, यहने, यहने, यहने. कोविंदा, तेरा बदन तो बुखार से बटी की तरह तप रहा है? तु लेट जा, लेट जा. आई, आई. पानी? गोविंदा? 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 तीवा! साइ! गार में सब ठीक तो है ना? जी साइ, आपकी क्रिपास सब कुशल मंगल है. सबूरी को विन्दा सबूरी, मैं तुम्हारे साथ हूँ. भाओ, आपने साइको गई देखा? नहीं. नहीं. भाओ, साइ को कहीं देखा आपने? साइ? साइ तो थोड़ी देर पहले यहां से घुजरे थी. कहा गए? पता नहीं. पता नहीं. कोविन्दा की हालत नाजुक है. उसे इलाज की जरूरत है. साइ भी नहीं है. मैं क्या करू? कहा जाओ? माफ कीजिएगा, सरकार. मगर यह किसलिए? इसमें मैं वो पदक लगाऊंगा, जो अंगरे सरकार मुझे महामारी पे त्वरित कारिवाही करने पर देगी. अरियो! श्रिडिवासियोंने मेरे साथ बड़ा विश्वास खात किया है. उपजार के लिए आना ही बंद कर दिया? त्योहारों में आशिरवात लेने के लिए वाड़े के बाहर खड़े रहते थे यह श्रिडिवासी. अब उस पाखंडी के खंडर में जाकर खड़े होते हैं. लेकिन इश्वर भी मेरे साथ है. अब हर श्रिडिवासी मेरी दयापर होगा. इस महामारी के कारण कोई भी विमार पड़ा, तो मैं सुनिश्चित करूँगा उसका इलाज करना है या नहीं? जिसकी भूमी में अधिक्रहन कर सकता हूँ, उसे औशदी दूँगा. और जिससे मुझे कोई लाव नहीं, उसे मैं सीधा फेज दूँगा महामारी शिविर में. अब पता चलेगा श्रिडी वाजियों को, श्रिडी के असली राजा कुलकरनी सरकार थे, हैं और रहेंगे. रियोम क्या मेरा मूँ क्या देख रहे हूँ, जाओ काम करो, रुको, मुझे पता है, तुम लोगों की चेतावनी को, श्रिडी वासि बिलकुल गंबिरता से नहीं लेंगे. कोई कुछ नहीं बताएगा. इसलिए सावधानी बरतो, कड़ी निगरानी रखो. पंता, जी, अंता गाओ गया है, तुमारी जिमेदारी दुगनी हो गई है, समझे, हाँ, हर घर में खुश के देखो, किसी में भी बुखार या शारिरिक दुरबलता, या हवुल्टी, शरिर में पानी की कमी ऐसे लक्षन दिखाई दे, तो तुरन तुसे मेरे पास लेकिया जी, और अगर किसी ने विरोध किया तो, गसिट्टे हुए लेकर आओ, महामारी से पिडित रोगियों के साथ, किट पतंगों के भाती व्यवाहर किया जाता है, इंसानों के भाती नहीं हरी ओम, हरी ओम पिछली दर्वाजे पर कौन आ सकता है, कौन? अहो, रसोई में कुछ भी नहीं बचा है, राशन लाने के लिए पैसे दीजिए न। बस, इतना, इतने में क्या आएगा? थोड़ा सा अना आ जाएगा, और वो हम लोगों के लिए पूरा नहीं होगा, पुरे और पैसे दीजिए न। मेरे पास जितने पैसे थे मैंने दे दिये, और इतने में ही पूरे महिने का खर चलाना पड़ेगा अहो, मेरे साथ आईए जरा देखी अपनी मुन्नी को, अरे उसके पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े तक नहीं है अरे कम से कम अपनी बेटी को तो कपड़े दिला सकते हो कपड़े तन ढखने के लिए होते हैं, दिखावे के लिए नहीं और क्या बुराई उसके कपड़ों में? थोड़े पुराने हैं तो क्या हुआ दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिनके पास कपड़े खरीने तक के लिए पैसे नहीं है इवन सादा और विचार उच्छे होने चाहिए इंसान के अरे मेरी फूटी कितमत किस कंजूस के पले में बन गई अरे इतना पैसा मचा के क्या की जिएगा जब हम ही नहीं बचेंगे अरे कपड़े पर खर्च ना सही लेकिन खाने पीने पर तो कीजिए देखिए, देखिए जरा मुल्नी को कितनी ही कमजोर हो गई है मेरे लिए ना सही लेकिन अपनी बेटी के लिए तो थोड़ा खर्चा कर सकते हैं ना केड़ भर के खाना तो खाती है ना और क्या दिलादू मैंसे अगर मेरे पाद मेवा मिस्ठान खरीननी के लिए पैसे होते तो मैं जरू खेलाता उसे क्या तो मैं भी खेलाता अब नहीं है तो मैं क्या करूँ साई आईए आईए च्यूताई कल इतना सब कुछ होने के बाद अब फिर से अगर आपके दादा को पता चल गया तो वहीनी कोविन्दा बहुत भीबार है वहीनी सारे लक्षिन वैसे ही है जैसे सरकार महमारी के बारे में बता रहे थे कहीं कोविन्दा को महमार है मुझे लगा दादा मुझसे बले कितना भी घुसा क्यों न हो अपने बाद्जे को ऐसी हालत में कम से कम हो वह मदद जरूर करेगा आप कैसे भूल हुई कि आपके दादा अपने एहंकार की पूरती के लिए किसी का भी बलिदान दे सकते हैं और अगर कहीं गोविन्दा उस महमारी से सच में पीडित हुआ तो क्या होगा वही दादा गोविन्दा का इलाज करेगा ना कोविन्दा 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 जूताई आप अपने दादा को मुझसे बहतर जानती है यह समय उनसे पूछने का नहीं है यह जोकिम आप नहीं उठा सकते लेकर आप चिंता मत कीजिए मैं कुछ करती हूँ ऐसे लक्षर में वो कौनसी आश्यदी देते मुझे पता है मैं अभी लेकर आती हूँ महीनी लेकिन दादा जूताई कोविन्दा मेरे पेटे जैसे उसके लिए में इतना जोकिम तो उठाई सकती हूँ ना अब भार होगी मैं आधी हूँ साइ क्या आप अपने उदी से मुनी को ठीक नहीं कर सकते आपकी बेटी का इलाज उदी से संभव नहीं है क्यों क्यों साइ क्योंकि आपकी बेटी को कोई बीमारी ही नहीं है ये केवल कुपोशन की चिकार है इसे ठीक करने के लिए पॉश्टिक आहार की जरूरत है और जब तक इसे भूजन में संतुलित आहार दूद, दही, घी नहीं मिलता इसकी तवियत ठीक नहीं हो सकती लेकिन साइन इसके लिए तो पैसे चाहिए जो हमर पस नहीं है साइ इसमें मेरी कोई गलती नहीं है मैं क्या बता हूं आपको मैं इनको सब कुछ देना चाहता हूं लेकिन मेरे पास पैसे ही नहीं है तो मैं कहां से दूँ आपने बर्तन में जो पैसे चुपा कर रखे हैं उनमें से कुछ पैसे अपने परिवार पर क्यूं नहीं खर्च करते बर्तन में? लेकिन साई हमरे पास तो पैसे है ही नहीं हाँ साई बिलकुल अगर हमारे पास पैसे होते तो मैं अपने परिवार पर जरूर खर्च करता लेकिन मुझे यकीन है कि उस बर्तन में पैसे हैं और वो बर्तन यहीं है मेरे पैरों के नीचे जमीन में गड़ा हुआ साई मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि यहां कोई पैसा नहीं है अगर आपको यकीन नहीं है तो आप जमीन में खुदी खोद कर क्यों नहीं देख ले दे जरूर खोदूँगा साई आपको भी तसली मिल जाएगी आपको यह कि यह एलो कर दोदूँगा सबस्टार्ब्स इसमें दीमक कहां से आई दीमक हमेशा खाने की तलाश में ही आती है और खो दिये अंदर सरूर कुछ है कुछ है तो हुआ है तो अंदर में गवाई मिल गए ने के यहां कहां से इसको तो मैंने घर के पीछे आगन में गाणा था यह बही खाथा देख लिजी, मैंने इसे भी पूरा कर दिया है रामकिश्नहरी, सरकार को बाहरी रखना प्रभू कर दिया है कि दूसरे गाओं का बही खाता का है जी अभी दिखाता हूं सरकर मैं लाया तो था तो कहा है कि दब काम मुझे ही करना पड़ता है ना जाने किस काम के पैसे देता हूं मैं तुम लोगों को अटा सरकर मिल गया यही था करेगी यह थानी तो मेरे कक्से आई यही थाओं करेगी तो मेरे करना प्रूबक यहां क्या कर रहे हो तुम जी साफ सफाई तो शांती से नहीं कर सकती उड़ा पड़ा क्यों कर रहे हो अकारण आना पड़ा मुझे यहां अपसे साफधाने बढ़तूंगे जीवताई यह लिजे तन्यवाद मैंने जीवताई कोविंदा कोई सारा मेलेगा आप जल्दी जाएए यह भगवान ओविंदा की रक्षा करना वो उस महामारी से पीड़ित ना हो जिसकी सरकार चर्चा कर रहे थे आपके पास इतने पैसे थे फिर भी आपका परिवार भूखा था आपकी पत्नी आपकी बच्ची पेट काटकर जीने के लिए मजबूर थे कैसे पती हैं आप कैसे पता हैं साइं ये पैसे भी तो मैंने इनी के लिए जोड़ की रखे थे ताकि मुसीवत में काम आए मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मेरी बेटी मुसीवत में जैसे आपने कहा कि वो कोपोशल का शिकार हो गई है मैं तो यह सोचता था कि औरतों की तो आदत होती है फाल तू पैसे घर्च करने की इसलिए मैंने कभी ध्यान नहीं दिया साही मेरी मदद कीजी यह क्या हो गया मेरे साहर यह आपके ही करमों का फाल है